नमस्ते बच्चों, I am your Hindi teacher, we are going to learn a new topic in grammar, बातचीत, बातचीत लेखन क्या है, यानि कि conversation, बातचीत को हम कहते हैं conversation, जैसे कि हम अभी एक दूसरे से बाते कर रहे हैं, तो what is this, आज हम इसे देखने जा रहे हैं, बातचीत लेखन किसे कहते हैं, और बातचीत लेखन करते समय ध्यान देनी वाली बाते, क्या-क्या बाते हमें ध्यान में रखनी चाहिए, बातचीत लेखन का उधारन, यानि कि dialogue writing का क्या है, example, ये भी हम देखेंगे, तो बातचीत लेखन किसे कहते हैं, बच्चों, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच, हुए समवाद या वारता लाप को बातचीत कहते हैं, यानि कि conversation, दो या दो से अधिक व्यक्ति, between two people or more than two people, what are the discussion is happening between two of them, that is called बातचीत और you can say समवाद, उसी को हम बातचीत कहते हैं, so बातचीत लेखन करते समय ध्यान देने वाली बाते, when we are writing the dialogue, so what are the things we have to keep it in our mind, that is very important, so shall we see now, बातचीत की भाषा सरल तथा स्पष्ट होनी चाहिए, जब भी हम बातचीत करते हैं, तो हमारा language, यानि की भाषा कैसी होनी चाहिए, easy होनी चाहिए, और clear होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए, बातचीत करने वाले का नाम, उसके बातचीत के आगे होना चाहिए, जब भी हम किसी से बात करते हैं तो उस समय बातचीत करने वाले का नाम सबसे पहले होना चाहिए और बातचीत में रोचकता होनी चाहिए The topic should be interesting When the conversation is happening The topic should be very interesting बातचीत के वाक्य आपस में जुड़े होने चाहिए तो जब भी हम बातचीत करते हैं It should be correlated It should be related to the topic So now we are going to see one example here तो यहाँ पर example देखिए पिता और पुत्र के बीच पातचीत समवाद So यहाँ पर पिता और पुत्र दोनों बात कर रहे हैं तो क्या बाते हो रहे हैं? पुत्र कह रहा है पिता जी मुझे बस दस रुपे चाहिए और पिता जी कहते हैं दस रुपे का क्या करोगे बेटा? तो पुत्र कह रहा है मेरे मित्र का जन्म दिन है मैं उसे एक पुस्तक दूँगा पिता पुस्तक ही क्यों? कुछ और क्यों नहीं? पुत्र पिता जी उसे पुस्तके पढ़ने का बड़ा शौक है मैं उसे कहानियों की अच्छी सी पुस्तक दूँगा तो पिता जी कहते हैं तब तो ठीक है तो यह है बाच्छीत यानि की पुत्र और पिता के बीच का डैलोग धन्यवाद बच्चो इसी तरह से अभ्यास करिएगा हम अगली कक्षा में फिर से मिलेंगे